तो ये है महिंद्रा की XUV 500। जी हाँ, ये एक TOY CAR है, पर महिंद्रा ने मुझे ये भेजी कि इस कार का अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने के लिए। वैसे तो क्या है, आप लोगों ने महिंद्रा XUV की हमारी जो ओरिजिनल कार है उसका रिव्यू आप हमारे चैनल पर देख चुके हैं और ऑटोमोबाइल से रिलेटेड सारी वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिल जाती हैं। पर आप सोच रहे होंगे ये छोटी छोटी सी TOY कार्स का आजकल मैं क्या रिव्यू कर रहा हूँ, इनको क्यों दिखाता हूँ, अनबॉक्सिंग क्यों करता हूँ। तो आपको बता दें, ये जो TOY कार्स है ना, वे वैसी TOY कार्स नहीं है जैसे कि आपने अभी तक देखी हैं, आप अपने बच्चे वगैरह को दिखाते हैं तो जैसी वो कार होती है, ये वैसी TOY CAR नहीं है, ये थोड़ा हटके होती हैं। तो क्या क्या इनमें अलग होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ओरिजिनल कंपनी महिंद्रा द्वारा बनाई गई कार है, तो कुछ ना कुछ इसमें खास ज़रूर होगा। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या आपको मिल जाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बॉक्स के अंदर महिंद्रा की XUV 500 हमारी निकल आई है और इसके पीछे जो है कुछ नट्स वगैरह यहाँ लगे होते हैं, स्क्रू वगैरह से ये कसी होती है। तो उसके बाद ये कार हमने वो हटा दिए हैं और ये कुछ इस टाइप की कार आपको दिखाई देती है। अब इस कार में क्या खास है चलिए आपको दिखाते हैं। ये वैसे तो ये एक TOY CAR है, पर आप देखेंगे कि पूरी की पूरी ये आपको महिंद्रा XUV 500 की तरह ही पूरी दिखने वाली कार होती है। मतलब जैसी ओरिजिनल कार है सेम टू सेम आपको वैसी ही कार यहाँ पे देखने को मिल जाती है। डिक्टो, बिल्कुल कोई फ़र्क इसमें आपको देखने को नज़र नहीं आता है। बहुत ही खूबसूरत लगती है। अगर आप इसको शोकेस वगैरह में सजा के रखते हैं तो ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो महिंद्रा XUV जो लोग भी पसंद करते हैं उनके लिए तो ये कार ज़रूर लेना चाहिए उनको, क्योंकि ये एक बहुत ही खूबसूरत दिखने वाली रियल XUV 500 की तरह ही दिखने वाली कार है। अगर आप इसे देखिए पास से देखते हैं तो आपको वाकई में लगेगा कि ये गाड़ी बिल्कुल वैसी ही है जैसी कि हमारी XUV 500 हमको देखने को मिलती है। सामने आप देखेंगे ग्रिल वगैरह बिल्कुल वैसी है, क्रोम फिनिश इसमें दिया गया है, बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत दिखती है। सामने XUV 500 लोगो भी लगा हुआ है और जो अब आप सामने इसमें हेडलैम्प देख रहे हैं, इनके अंदर आप देखेंगे कि इनके अंदर लाइट भी जलती है। मतलब जब भी इसके टायर्स घूमते हैं, ये चलती है तो लाइट जो है इसकी बंद चालू होती है। अगर बात करो आप इसके डोर्स की, तो आप देखेंगे जो ओरिजिनल कार के हमारे जैसे डोर्स खुलते हैं ना, तो वैसे ही इस TOY CAR के भी गेट खुलते हैं। दिखा देते हैं आपको। देखिए ये अगर हम इसका डोर ओपन करेंगे तो इसकी लाइट भी जल जाएगी सामने की, जो आपको दिखाई दे रही होगी। सामने आपके हेडलैम्प इसका जो है बिल्कुल जल जाता है उसी तरीके से जैसा कि हमारी रियल XUV 500 का जलता है। तो ये आपके दोनों डोर खुल जाते हैं, जैसा कि अभी एक हमने ये डोर खोला और अगर आप ये डोर भी खोलते हैं तो दोनों डोर ओपन हो जाते हैं। तो कार बड़ी ही खूबसूरत नज़र आती है और इस कार की एक चीज़ और है, ये चलती भी है। मतलब आप अगर इसको पीछे करके, हमने जैसे दूसरी कार हमारे बच्चों की जो टॉय कार्स होती हैं उसको पीछे करके आप अगर नीचे रख देंगे तो ये बहुत ज़्यादा स्पीड में चलती है वाकई में। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना, आपने जो दूसरी कार देखी होंगी वैसी नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छी है। क्योंकि उससे पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वही इंजन वगैरह जो इसका लगा हुआ है, जो इसके घूमने पे ही आगे बढ़े, और यहाँ पर बैटरी वगैरह लगी है शायद। और अगर आप देखें तो इसका पीछे का जो है शायद ये भी खुलेगा। हाँ जी हाँ, देखिए आपका जो बूट स्पेस है वो भी खुल जाता है ओरिजिनल कार की तरह। तो जैसी ओरिजिनल कार का बूट स्पेस खुलता है वैसे ही इसका भी बूट स्पेस आपको खुल जाता है और काफ़ी अच्छा दिखाई देता है, अंदर स्पेस वगैरह भी वैसे ही है। और इंटीरियर आप देखेंगे, अगर आपको शायद कैमरे में नज़र आ रहा हो तो वैसा ही इंटीरियर इन्होंने किया हुआ है अंदर, जैसा कि ओरिजिनल कार में हमको देखने को मिलता है। तो बहुत ही खूबसूरत कार है यार, वाकई में मज़ा आ गया देख के। और इस कार को आप देखेंगे तो इस कार का बोनट जो है ना वो भी खुलता है। अब बोनट कैसे खुलेगा, सामने से अगर आप इसको थोड़ा सा फ्लिप करेंगे तो बोनट खुल जाएगा। तो इसका बोनट हम खोल लेते हैं। ये देखिए बोनट खुला हुआ है, इंजन अंदर दिखाई दे रहा है। तो भैया बहुत ही गजब दिख रही है यार, वाकई में रियल XUV 500 की तरह दिखने वाली ये टॉय कार है। अगर लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, उससे जाके आप खरीद सकते हैं। और एक और आपको एक अनाउंसमेंट करनी थी कि अगर आप महिंद्रा की कोई भी गाड़ी खरीदते हैं तो शोरूम वगैरह में आपको प्रॉब्लम होती है, अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप क्या करिए, महिंद्रा की एक वेबसाइट है जो कि महिंद्रा की ही है, जिसका नाम है M2ALL। अगर आप उस पर जाके अपनी कार को बुक करते हैं तो डायरेक्ट आपकी डील शोरूम से महिंद्रा करता है, तो फिर आपको वहाँ पे कार में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर कोई प्रॉब्लम आती भी है तो सॉल्यूशन तुरंत होगा, हर चीज़ की सुविधा आपको मिल जाएगी। तो सबसे पहले तो आप M2ALL website को चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा। और अगर आपको ये महिंद्रा XUV car चाहिए है तो आप ये टॉय कार को हमने जो लिंक दी है वहाँ से ख़रीद सकते हैं। महिंद्रा की ही ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ से इसको आप ख़रीदिए, एंजॉय करिए, इसको अपने पास रखिए, इसको सजा के रखिए, अपने शोकेस में इसको अच्छे से रखिए, या फिर आपके घर में बच्चे हैं तो उनको दीजिए, क्योंकि ये बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ज़बरदस्त है और ये कार आपको वाकई में बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि सामने से पीछे से हर जगह से मुझे ये कार बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और हाँ, जल्दी मैं गिव अवे भी करने वाला हूँ ये सभी कारों का, तो Instagram पे मुझे फॉलो कर लीजिएगा और इस वीडियो में एक अच्छा कमेंट करिएगा। और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल ऑटोमोबाइल गुरुजी को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियोस आपको देखने को मिलती हैं। और हाँ, XUV लवर जो महिंद्रा लवर हैं यार, प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, तो लाइक कर दें और फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जब तक अपना ख्याल रखिएगा।